सभी को मित्रों राम राम, स्वागत आपका Raithan जीके की जो आपकी सीरीज चल रही है उसमें जो एंटीबायोटिक यानी हम लोग समय की बचत करते हुए कैसे हम लोग कवर करें, ठीक है, राजस्थान जीके को, वे हम लोग बात करने जा रहे हैं। और इसमें राजवंश इतिहास में कंप्लीट हम लोग कर चुके हैं और चौहान वंश में है, चौहान वंश में हम बात करने जा रहे हैं अजयराज चौहान को। यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपको समझनी है अपने आप में, वे ये समझनी है कि जो नागौर के चौहान है, सपाद लक्ष्य के चौहान है, उन सपाद लक्ष्य के चौहानों को हमें शिफ्ट करना है अजमेर। अजमेर के चौहान कहीं दूसरी जगह से नहीं आए, सपाद लक्ष्य के चौहान जो नागौर उनकी राजधानी रहेगी, उन्हें हमें यहाँ शिफ्ट करना है, लेकिन हम तरीके से पढ़ेंगे। आइए, स्वागत आप सभी का। देखिए बहुत कम समय में आराम से एक क्वेश्चन बताते हुए आगे बढ़ रहे हैं कि पृथ्वीराज प्रथम, देखिए मैंने पहले आपको पिछली एंटीबायोटिक बताया है, पृथ्वीराज प्रथम, आप पृथ्वीराज तृतीय को जानते हैं और मैंने बहुत अच्छे तरीके से बताया था पृथ्वीराज प्रथम के जो बेटे कौन थे, अजयराज, और अजयराज चौहान से आप भली भांति परिचित हैं। अजयराज चौहान के पिता का नाम पृथ्वीराज प्रथम था, ये ध्यान रखें आप लोग। पृथ्वीराज द्वितीय और पृथ्वीराज तृतीय चचेरे भाई हैं, जो पहले वाला एंटीबायोटिक में मैं पढ़ा चुका हूं। जो भी साथी नए हैं वे आपके एंटीबायोटिक सीरीज हमारी ज्वाइन करें और प्लेलिस्ट में जाए, प्लेलिस्ट में जाके आप लोग लगातार सीरीज में बने रहे साथियों, ठीक है। आगे हम लोग बात करें, देखिए 1113 ईस्वी का समय आया। हुआ क्या था कि नागौर बढ़िया सिस्टम चल रहा था, नागौर में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन धीरे धीरे ये जो नागौर है, ये नागौर मुस्लिम जो आक्रांता हैं, मुस्लिम आक्रमणकारी हैं, वे मुस्लिम आक्रमणकारियों का धीरे धीरे यहां जमा होना शुरू हुआ। तो अजमेर नगर इनके द्वारा बसाया गया। क्या कहा मैंने? अजमेर नगर इनके द्वारा बसाया गया। गढ़ बिटली पर अजयमेरु दुर्ग बनवाया। इन्हें लगा कि अब मुझे यहां नागौर में नहीं रहना चाहिए, नागौर में कहीं न कहीं मुस्लिम आक्रांताएं हैं, उनका धीरे धीरे यहां जमा होने लगा है, तो इन्होंने नागौर छोड़ने की ठान ली। तो इस प्रकार से होता क्या है कि आप लोगों के ये जो अजयराज चौहान पृथ्वीराज प्रथम का बेटा है, ये क्या करेगा, ये सपाद लक्ष्य यानी आपकी सांबर है जो चौहानों की जन्मस्थली रही है, और अहिछत्रपुर जो नागौर का प्राचीनतम नाम है, ये राजधानी रही है। तो ये नागौर से कहां ले आएगा, अजमेर ले आएगा। तो अजमेर नगर बसाया। गढ़वीटली, गढ़वीटली एक पहाड़ी है और पहाड़ी पर एक दुर्ग बनवाया इन्होंने, उस दुर्ग को हम अजयमेरु का दुर्ग कहते हैं। आगे चल के वे ही दुर्ग का आपके पृथ्वीराज सिसोदिया है जो मेवाड़ के हैं, वे जीर्णोद्धार करवाएंगे और अपनी पत्नी की याद में उसका नाम क्या रखेंगे, वे ध्यान रखें आप लोग, क्या नाम रखेंगे, वे नाम रखेंगे तारागढ़। बात क्लियर हुई? तो राजधानी कहां से स्थापित की, हम नागौर से अजमेर लाया। क्लियर हुआ? क्यों लाया, साफ लिखा हुआ है, क्यों किया ऐसा, क्योंकि सुल्तान बहराम गजनवी का नागौर पर आक्रमण हुआ और इनके सेनापति हैं मोहम्मद वैलिम का वध कर दिया गया। बाद में इनके सेनापति सालार हुसैन आया, यानी इसको आया, इसका वध कर दिया गया, लेकिन बाद में ये आया। तो इस प्रकार से कहीं न कहीं मुस्लिम शासकों से परेशान हुआ अजयराज, और अजयराज छोड़कर कहां आ गया, ये आपके अजमेर में आ गया। देखो अजयराज ने कौन कौन सी लड़ाई लड़ी है, साफ लिखा हुआ है।
मालवा के परमार, कौन सी? मालवा के परमार। मालवा के परमार शासक नरवर्मन को पराजित किया और उनके सेनापति सोलन को बंदी बनाया। बढ़िया सवाल बनेगा, अजमेर के कौन से शासक ने मालवा के परमार शासक नरवर्मन को पराजित किया और उनके सेनापति सोलन को बंदी बनाया? मित्रों यही आएगा। दूसरा, अहिल पाटन गुजरात में, वे अहिल पाटन है जहां पृथ्वीराज तृतीय का जन्म होगा आगे चल के। अहिल पाटन के चालुक्य शासक मूलराज प्रथम को भी क्या किया? पराजित किया। और देखो इनका जो शासनकाल है दोस्तों, बढ़िया सवाल बनता है, चौहानों का साम्राज्य निर्माण काल कहलाता है। चौहानों का साम्राज्य निर्माण का काल कहलाता है, सुवर्ण काल नहीं कहलाता है। सुवर्ण काल विग्रहराज चतुर्थ का शासनकाल कहलाएगा। क्लियर सुन लीजिए। तो सिक्के चलाए चांदी व तांबे के, तो उनपे श्री अजय दरिया या अजय देव या अजय प्रिय धर्मस नाम लिखवाया। इनकी पत्नी सोमलवती, यहां सोमलेखा का भी नाम अंकित था। एक तरफ अजय देव, अजय प्रिय धर्मस, और यहीं पर एक पत्नी इनकी सोमल देवी का भी नाम अंकित होता था। अब देखिए यहां इन्होंने राजधानी बनाई, यहां इन्होंने दुर्ग बनवाया, यहां इन्होंने नगर बसाया। इससे पहले ऐसा कुछ नहीं हुआ है। इसलिए जो चौहानों का साम्राज्य निर्माण का जो काम शुरू हुआ ये अजय राज के शासनकाल में शुरू हुआ। इसलिए अजय राज का शासनकाल है, चौहान वंश का साम्राज्य निर्माण का काल कहलाता है। सुवर्ण काल मत कर देना, सुवर्ण काल कहलाएगा विग्रहराज चतुर्थ का शासनकाल, जो आगे पढ़ेंगे, ठीक है। इनका निधन 1133 ईस्वी के आसपास पुत्र अनुराज को राज्य सौंपकर कोकण तीर्थ चले गया। देखिए निधन की हम लोग पता नहीं कब हुआ, लेकिन 1133 ईस्वी के आसपास यह अपना राज्य अपने पुत्र अनुराज को छोड़कर कोंकण तीर्थ चले गया। कोंकण तीर्थ कहां पड़ता है? पुष्कर में पड़ता है। तो बात के लिए सपा लक्ष्य के चौहान यानी अही छत्रपुर नागौर के चौहानों को अजमेर में कौन लेके आते हैं? वे लेके आते हैं अजयराज चौहान। और अजयराज चौहान है ये आपके अजमेर के चौहानों के संस्थापक हैं। क्यों लेके आए? मुस्लिम आक्रमणकारियों से परेशान हो गए, नगर बसाया, दुर्ग बनवाया, इन्होंने सिक्के चलाए, इसलिए चौहान वंश का साम्राज्य निर्माण का काल इन्हीं का शासनकाल कहलाता है। अगले ANTIBIOTIC में हम लोग बात करेंगे मित्रों आपके अनुराज के, फिर विग्रहराज चतुर्थ के, इस तरीके से हम पृथ्वीराज तृतीय तक पहुंच जाएंगे। धन्यवाद, राम राम साहब। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, PDF आपको मिलेगी Raithan का टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है मैंने, तो वहां से आप राजवंशी इतिहास के टेलीग्राम आप से आप ज्वाइन कर लें। तो ये स्क्रीनशॉट लेने की यहाँ बीमारी नहीं है। राम राम साहब, धन्यवाद, thank you.